बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। bakraeid के हवाले से एक और मज़ेदार रेसिपी लेकर हाज़िर हूँ। बहुत ही झटपट और बहुत मज़ेदार रेडी होने वाले Gurda masala की रेसिपी। तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पैन में मैं डाल रही हूँ 4 tbsp cooking oil. उसमें डाल रही हूँ लहसुन और अदरक का पेस्ट 2 tbsp. इसको थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे। लहसुन को फ्राई कर लिया है। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ 2 अदद छोटे साइज़ के टमाटर। इनको मैंने छील लिया था और इनको बारीक क्यूब्स में कट कर लिया है। अगर आपके पास बड़ा टमाटर है तो आप एक यूज़ कीजिए। इसको हमने सॉफ्ट होने तक फ्राई करना है मीडियम टू लो हीट पे, और इस तरह से मैश करते जाइए ताकि इसका अच्छा सा मसाला रेडी हो जाए। फ्रेश गुर्दे अगर आप यूज़ करेंगे तो बहुत ही जल्द और बहुत ही मज़ेदार रेडी होंगे। अब मैंने इसमें डाला है हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, वन थर्ड टी स्पून हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर लिया है हाफ़ टी स्पून, नमक लिया है हाफ़ टी स्पून। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। इन तमाम चीज़ों को मसालों के साथ ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को भी साथ साथ भूनते जाएंगे जब तक कि अच्छे से मैश हो जाए। ये देखिए मसाला कितना ज़बरदस्त भूनकर रेडी हुआ है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गुर्दे, और ये मैंने 4 गुर्दे लिए थे बकरे के, और इनको इस तरह से हमने कट किया है और इसको हमने बहुत अच्छे से फ्राई करना है जब तक इसकी, अ, जो स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए। तकरीबन 5 मिनट हो चुके हैं मुझे इसको अच्छे से फ्राई करते हुए। मसाले के साथ ही इसको हमने बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर रही हूँ और तकरीबन हाफ कप जितना, और मिक्स कर लेंगे इसको। अब मैं लीड को कवर करके इसको 10 टू 15 मिनट्स के लिए बिल्कुल लो हीट पे रख दूंगी, तब तक ये अच्छे से गल जाएंगे। तकरीबन 12 मिनट्स हुए थे और ये गुर्दे हमारे बहुत ही अच्छे से भुन चुके हैं और ये गल भी बहुत अच्छे से गए हैं, बिल्कुल परफेक्टली रेडी हैं। इसमें मैं शामिल कर रही हूँ तकरीबन 3 tbsp दही के, और ये फ्रेश दही यूज़ कीजिएगा, खट्टा बिल्कुल भी नहीं यूज़ कीजिएगा। इसके साथ ही हम इस मसाले को बहुत अच्छे से दोबारा से भून लेते हैं। फ्लेम को इस टाइम पे कर देंगे हाई। और ये देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन रहा है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। बहुत ही ज़बरदस्त ये गुर्दे बनकर रेडी हो चुके हैं। इस रेसिपी को आपने इस ईद पे ज़रूर ट्राई करना है। ऊपर से गार्निश करना है हरा धनिया, लीमू और हरी मिर्चें, और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक भी लाजमी दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।